Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. Hope you are doing good. मेरा नाम उर्वी है और मैं अभी अपने फर्स्ट ईयर में हूँ एट जादवपुर। आज का जो वीडियो होने वाला है it is on WBJEE 2022 की स्ट्रैटेजी कि हमें अपने तीन महीने में, जो हमारे आगे तीन महीने बचे हुए हैं, हमें कैसे अपनी प्रिपरेशन करनी है और मैं जिन पॉइंट्स को तुम्हें बताने वाली हूँ उसे अगर तुमने फॉलो कर लिया तो 150 प्लस लाना भी तुम्हारे लिए मुश्किल नहीं होगा। बस कंडीशन यही है कि जो भी मैं बोलूँ उसे तुम्हें अच्छे तरीके से एकदम डिसिप्लिन्ड वे में फॉलो करना है। इस वीडियो का कंटेंट लाने में मेरी हेल्प की है रीतम ने भी थोड़ी, तो thank you Ritam for helping me to make this video. मैंने तुम्हारे लिए चार स्लाइड्स रेडी किए हुए हैं और वो स्लाइड्स जो है वो मेरे लैपटॉप में हैं, वो यहाँ पे शो नहीं होंगे, बट मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन में उसका पीडीएफ दे दूँगी, तुम वहाँ जाके उसे डाउनलोड कर सकते हो। कोई चीज़ नोट, नोट करने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें, बस तुम अच्छे से सुन लेना कि तुम्हें क्या-क्या करना है। जो फर्स्ट स्लाइड है यार वो हमारा है डब्ल्यू बी जे का ओवरऑल हमारा स्ट्रैटेजी क्या होना चाहिए, और उसके बाद मैं आऊँगी तुम्हारे सब्जेक्ट वाइज स्ट्रैटेजी पे। जो डब्ल्यू बी जे का एग्ज़ाम होता है ना यार, वो ऑफलाइन होता है, वो JEE MAIN की तरह ऑनलाइन मोड में नहीं होता है। इसीलिए जब तुम उसके मॉक टेस्ट दोगे तब तुम्हें उसकी प्रैक्टिस भी ऑफलाइन मोड में ही करनी है। अब तुम ऑफलाइन मोड में उसकी प्रैक्टिस कैसे करोगे? कोई भी बुक ले लो जो कि डब्ल्यू बी जे के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस प्रोवाइड करती है और वहाँ से मॉक टेस्ट देना तुम शुरू कर सकते हो। जो हमारा सेकेंड पॉइंट है वो है O M R practice is required. मतलब कि जो डब्ल्यू बी जे का पेपर होता है वहाँ पे हमें जो आंसर्स मार्क करने होते हैं वो ओ एम आर पे मार्क करने होते हैं। अगर मैं तुम्हें अपना केस बताऊं तो मेरा एक नंबर जो था वो यूं ही कट गया था क्योंकि मुझे प्रैक्टिस नहीं थी ओ एम आर पे आंसर्स मार्क करने की। इसीलिए ये चीज़ मैं तुम्हें पहले से ही वार्न कर रही हूँ कि तुम्हें अपने डब्ल्यू बी जे एग्ज़ाम के लिए ओ एम आर शीट पे प्रैक्टिस करनी है। कोई भी स्टेशनरी शॉप पे जाओगे वहाँ पे तुम्हें ओ एम आर शीट मिल जाएगा, चार से पाँच शीट्स खरीद लो और उतने ही तुम्हें मॉक टेस्ट भी देने हैं। जो हमारा थर्ड पॉइंट आता है वो है हमारा कि मैथ्स हमारी स्ट्रांग होनी चाहिए। अब मैथ्स क्यों स्ट्रांग होनी चाहिए इतनी? क्योंकि जो हमारा फिफ्टी परसेंट मार्क्स है वो हमारे मैथ्स से ही आने वाला है। तो अगर तुम्हारा मैथ्स ही स्ट्रांग नहीं होगा तो तुम अच्छी रैंक नहीं लेके आ पाओगे डब्ल्यू बी जे के अंदर। जो हमारा फोर्थ पॉइंट आता है वो है कि कैटेगरी टू के जो क्वेश्चंस होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अब डब्ल्यू बी जे के अंदर क्या होता है ना कि तीन कैटेगरी ऑफ क्वेश्चंस आते हैं, कैटेगरी वन, कैटेगरी टू और कैटेगरी थ्री। अब कैटेगरी वन में तुम्हारे पास वन मार्क्स के क्वेश्चन होंगे और उसमें zero point two five marks तुम्हारे नेगेटिव होंगे अगर बाई चांस तुम्हारा जो आंसर है वो गलत हो जाता है। कैटेगरी टू में तुम्हारे दो नंबर के क्वेश्चन होंगे और अगर तुमने क्वेश्चन गलत कर दिया तो तुम्हारा वन मार्क्स नेगेटिव होगा। और जो कैटेगरी थ्री होता है ना यार, वो थोड़ा सा एडवांस लेवल होता है, इसीलिए उसके लिए तुम्हें थोड़े से एडवांस लेवल क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने की ज़रूरत पड़ने वाली है, स्पेशली इन फिजिक्स और मैथमेटिक्स।
उसमें क्या होगा, तुम्हारे मल्टीपल आंसर्स होंगे, जैसे कि हमारे जेई एडवांस के अंदर आते हैं, तो तुम्हें उन टाइप्स के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी होगी। तो होता क्या है ना कि जो सबसे ज़्यादा स्कोरिंग पार्ट हो जाता है हमारा, इसी कारण वो कैटेगरी टू बन जाता है। अब कैटेगरी वन में तुम कितने भी क्वेश्चंस कर लोगे तभी तुम्हें एक एक नंबर ही मिलते जाएंगे, लेकिन अगर वहीं तुम कैटेगरी टू में दो क्वेश्चन भी लगा लोगे, तीन क्वेश्चन भी लगा लोगे, तुम्हारे छः नंबर तो ऐसे ही बन जाएंगे। ठीक है, तो ये चीज़ तुम्हें अपने दिमाग में रखनी है। जो हमारा फिफ्थ पॉइंट आता है वो है prepare hard for JEE main. अब जितने भी एग्जाम्स होते हैं अदर देन JEE MAIN, वो JEE MAIN से तो ईजी ही होंगे। अलग बात है कुछ क्वेश्चंस जो है हमारे WBJEE के अंदर वो जेई एडवांस लेवल के आ सकते हैं और जो कि लास्ट ईयर आए भी थे और हर साल आते हैं और इस साल भी आएंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पूरा पेपर ही तुम्हारा JEE MAIN से टफ होने वाला है। इसीलिए अगर तुम JEE MAIN की अच्छे से तैयारी करोगे तो तुम्हारा WBJEE के अंदर एक अच्छा स्कोर तो मिनिमम आ ही जाएगा। अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर, जो कि है हमारा मैथमेटिक्स पे, कि हमें अपने मैथ सेक्शन को कैसे बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर करना है। जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है वो है कि एवरी चैप्टर इज इम्पॉर्टेंट। कोई भी अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तुम अगर प्रिपरेशन कर रहे हो अदर देन JEE MAIN, तो वहाँ पे तुम्हारे लिए सिलेबस कंप्लीशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो, इसीलिए मैथ्स में भी यही चीज़ लागू होती है। अब जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है वो है कोनिक सेक्शन के ऊपर। WBJEE एग्जाम में कोनिक सेक्शन की इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा होती है और तुम्हारे सौ नंबर में से पंद्रह से बीस नंबर तुम्हारे कोनिक सेक्शन से ही आते हैं। तो इसीलिए अगर तुम्हारा कोनिक सेक्शन वीक है तो सबसे पहले प्रायोरिटी तुम्हारी ये होनी चाहिए कि तुम्हें कोनिक सेक्शन को स्ट्रॉन्ग करना है। कोनिक सेक्शन के बाद तुम्हें वेक्टर एल्जेब्रा और थ्री डी ज्योमेट्री पे भी काफ़ी अच्छा तुम अपने ग्रास्प बनाना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ से भी काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं और ज़्यादा टफ क्वेश्चंस नहीं आते हैं। तो तुम्हें ये देखना पड़ेगा कि WBJEE के अंदर कौन से टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। अब कोनिक सेक्शन से जो क्वेश्चंस आएंगे वो ज़रूरी नहीं है कि JEE MAIN में जैसे क्वेश्चन आते हैं उसी तरीके के आएंगे, कई बार थोड़े से अलग टॉपिक से भी आते हैं। तो वो चीज़ तुम्हें कहाँ से पता चलेगी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से पता चलेगी। जो हमारा थर्ड पॉइंट आता है वो है practice questions from Cengage book. अब सिंगेज बुक मैं इसलिए रिकमेंड कर रही हूँ क्योंकि सिंगेज बुक JEE MAIN के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है और सिंगेज बुक में एक क्वेश्चन का स्लॉट होता है जहाँ पे मल्टीपल आंसर्स होते हैं तुम्हारे, तो वो तुम्हें प्रिपेयर कर देगा हमारे कैटेगरी थ्री वाले क्वेश्चंस के लिए और उसी लेवल का क्वेश्चन आने वाला है तुम्हारे WBJEE में कैटेगरी थ्री के अंदर। जो हमारा फोर्थ पॉइंट है वो है कि स्पीड इंपॉर्टेंट तो है WBJEE एग्जाम में मैथ सेक्शन के अंदर, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि सबकी स्पीड उतनी बन पाए WBJEE एग्ज़ाम के अंदर मैथ्स में, क्योंकि क्वेश्चंस जो आने वाले हैं वो थोड़े से लेंदी आ सकते हैं, जैसे कि लास्ट ईयर हुआ था। तो इसीलिए तुम्हें अपनी एक्यूरेसी पे भी फोकस करना है, सिर्फ तुम्हें अपनी स्पीड पे फोकस नहीं करना है। आते हैं हम लोग अपने फिजिक्स सेक्शन में। अब फिजिक्स सेक्शन में क्या है ना यार, फॉर्मूले तो इम्पॉर्टेंट है ही, जैसे कि हमारे JEE MAIN के अंदर होते हैं, वैसे ही तुम्हारे WBJEE के अंदर भी फॉर्मूले तो इम्पॉर्टेंट है। फिजिक्स सेक्शन में तुम्हारा जो ट्वेल्थ का पोर्शन है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो ट्वेल्थ सेक्शन से क्वेश्चंस आने वाले हैं वो ज़्यादा आएंगे एज कंपेयर टू हमारे इलेवेंथ सेक्शन के क्वेश्चंस। थर्मोडाइनामिक्स वाला जो चैप्टर है हमारे फिजिक्स के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और थर्मोडाइनामिक्स से थोड़े से टफ क्वेश्चंस आ सकते हैं और थोड़े से कैलकुलेटिव क्वेश्चंस आने वाले हैं थर्मोडाइनामिक्स से फिजिक्स सेक्शन के अंदर। कैटेगरी थ्री जो आएगा हमारा फिजिक्स सेक्शन में, उसमें थोड़े से एडवांस लेवल के क्वेश्चन होंगे, जैसे कि मैंने तुम्हें पहले बताया ही, और ये चीज़ ज़्यादा दिखेगी तुम्हें फिजिक्स और मैथ्स के अंदर। अगेन तुम्हें JEE MAIN के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे से प्रिपेयर करना है इसमें भी, और सिलेबस कंप्लीशन पे फोकस करना है। अब आते हैं हम अपने केमिस्ट्री सेक्शन के अंदर। अब केमिस्ट्री में क्या होता है ना कि JEE MAIN में एनसीईआरटी भी कर लो तुम तो काफ़ी अच्छे से तुम्हारी प्रेपरेशन हो जाती है, लेकिन WBJEE में क्या होता है यार, जो ऑर्गेनिक वाला पार्ट आएगा ना तुम्हारा, उसमें कोई भी चैप्टर वाइज क्वेश्चंस नहीं आएंगे, तुम्हारे मिक्स्ड क्वेश्चंस आएंगे। हर चैप्टर से तुम्हें कोई एक कॉन्सेप्ट उस एक क्वेश्चन में यूज हो रहा होगा। ऐसा कर सकते हैं कि वो तुम्हारा जीओसी मिला देंगे, हाइड्रोकार्बन मिला देंगे, अल्काइल हैलाइड मिला देंगे और फिर एक क्वेश्चन फॉर्म कर देंगे, जैसे कि हर साल होता है WBJEE के अंदर। ये थोड़ी सी अलग बात है WBJEE के बारे में, तो इस चीज़ को अपने दिमाग में रखना और उस टाइप के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना। अब एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है WBJEE के लिए, वह क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव एनालिसिस वाला जो पार्ट है, जो कि हम लोग JEE MAIN के टाइम तो इग्नोर कर देते हैं, लेकिन WBJEE के लिए तुम्हें इसे इग्नोर नहीं करना है। जो फिजिकल केमिस्ट्री वाला पार्ट आएगा यार वो काफ़ी आसान आएगा, फॉर्मूला बेस्ड ही आएगा, तो फिजिकल केमिस्ट्री के लिए एज सच कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फिजिकल केमिस्ट्री तुम्हारी हैंडल हो जाएगी। जो थोड़ी सी ट्रिकी लगती है मुझे WBJEE के अंदर, वो है तुम्हारी इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक में मैंने जैसे तुम्हें बताया है उसी तरीके से प्रिपरेशन करना, और इनऑर्गेनिक में एनसीईआरटी तो करनी ही है तुम्हें, बट क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव एनालिसिस वाला जो पार्ट है वो भी अच्छे से करना है, और जो एक्सपेरिमेंट्स वाला पार्ट है उसे भी अच्छे से करना है। एनसीईआरटी बुक में लास्ट चैप्टर ही है शायद इसके बारे में, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव एनालिसिस के बारे में जो मेथड्स दिए हुए हैं तुम्हें, जैसे डुमाज मेथड हो गया और भी काफ़ी सारे मेथड्स हैं तुम्हारे, उन्हें अच्छे से करना, वहाँ से भी तुम्हारे क्वेश्चंस आने वाले हैं। इतना ही बताना तो मैं बताना था मुझे तुम, तुम्हें WBJEE एग्ज़ाम के बारे में। अगर तुमने इन पॉइंट्स को अपने दिमाग में रखा WBJEE एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते टाइम, तो तुम्हें 150 प्लस लाने से कोई नहीं रोक सकता है। और अभी तीन महीने बचे हुए हैं WBJEE एग्ज़ाम से पहले, तो अच्छे से तुम अपनी प्रिपरेशन को मोल्ड कर सकते हो ताकि तुम्हारा अच्छा स्कोर आ पाए।
आई विश कि तुम जादवपुर में आ जाओ और मुझसे भी अच्छी ब्रांच लेके जाओ जादवपुर के अंदर। और अगर तुम्हें कोई भी दिक्कत आ रही है तो तुम मुझसे यहाँ पे नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हो। और जो वेटेज वाला वीडियो है ना, वो मैं कभी और लेके आऊँगी। ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया है। अगर तुम्हें इस वीडियो से कोई हेल्प मिलती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। टिल then take care, पढ़ते रहो, बाय बाय।